नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका चमतकारी तोटके में आज हम आपको बताएंगे M नाम के लोग कैसे होते हैं उनके आदिते ही स्वभाव गुण अवगुण और उनका राशी फल 2021 के अनुसार लेकिन उससे पहले चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजे, लाइक कीजे, शेर कीजे और बेल आइकन को ज़रूर क्लिक कीजे नए वीडियो के लोटिफिकेशन के लिए दोस्तों आपका नाम आपकी पसंद, नापसंद और जीवन के एहम फैसले लेने की शमता को भी प्रभावित करता है आज हम आपको बताने जा रहे हैं कि जिन लोगों का नाम M अक्षर से शुरू होता है, उनका स्वभाव और व्यक्तित्व कैसा होता है उनके खासियत क्या होती है, आपका नाम आपकी परसनेलिटी और डेस्टिनी दोनों को प्रभावित करता है ऐसा कहा जाता है कि आपका नाम आपके अतीत, वर्तमान और भविश्चि को समाहित किये हुए है हर अक्षर की अपनी अंकिये उर्जा होती है अक्षर M को अंक 4 के बराबर माना जाता है अंक 4 साहज, बुद्धी, महनत का प्रतिनिध्यत्व करता है आए जानते हैं कि इस अक्षर से नाम वाले लोगों के बारे में कई सारी दिल्चस्प बाते जिन लोगों का नाम M. अक्षर से शुरू होता है वो बेहद वफादार किस्मों के होते हैं यह पारंपरिक और उच्च नैतिक मूल्यों में विश्वास करने वाले होते हैं यह अपनी लाइफ में बहुत ही फोकस जो होते हैं इन्ass अपने अगले कदम के बारे में पता होता है ये नए नए परियोग करने में बिलकुल भी नहीं हिचकिचाते, ये अपने जीवन में बहुत अनुशासित होते हैं और इमानदारी से कभी समझोता नहीं करते, साथ ही ये बहुत ही महंती और भविश्य की सुरक्षा को लेकर चिंतित रहने वाले होते हैं, ये जल्द किसी क प्यार में पढ़ते हैं, उसके साथ हमेशा खड़े रहते हैं, ये अपने करीबी और दोस्तों के लिए दूसरों से भी लड़ जाते हैं, जो एक बार ठान लेते हैं, उसे पूरा गर के रहते हैं, इनका आत्म विश्वास इनको काम्याबी भी दिलाता है, आप उन लोगों मैंसे नहीं हैं जो बदलाव आने का इंतजार करते हैं, बलकि आप बदलाव लाने में यकीन रखते हैं, गंभीर सोच वाले व्यक्तितु के स्वामी होते हैं, ये प्रैक्टिकली सोचते हैं, वर्क ओर्येंटेट होने के साथ साथ हर काम को बेहत योजना बद तरीके से करत किसी जल्दबाजी में कोई काम या फैसला नहीं करते हैं, ऐसे लोगों का एक नकारात्मक पहलू ये होता है, अगर दूसरे अपनी हद पार करते हैं, तो फिर ये अपना आपा खो बैठते हैं, और ये फिर बिना सोचे समझे कदम उठा लेते हैं, आपके मन में अने को जि जिफल 2021 लेके आए हैं, जिसके नाम का पहला अक्षर अंग्रेजी वर्ण माला का M लेटर होता है, जिन लोगों को अपनी जन्म किथी का ग्यान नहीं है और उनका नाम अंग्रेजी वर्ण माला के M अक्षर से शुरू होता है, नियुम्रलोजी के आधार पे M लेटर आंक राहू का होता है, यदि जोतिश की बात की जाए तो ये अक्षर मघा नक्षत्र के अंतरगत आता है, जिसका स्वामी केतू है, और ये सिहर आशी के अंतरगत आता है, जिसका स्वामी सूर्य है, इसका आर्थ ये होता है कि M लेटर वाले लोगों के लिए 2021 में राहू, केतू और सूरी की स्थिती के अनुसार विभिन्न प्रकार के शुभाशुप परिणाम प्राप्त होने के योग बनेंगे तो आईए जानते हैं कि वर्ष 2021 में कैसा रहेगा आपका जीवन आपकी जॉब को लेकर आप निश्चिंत रह सकते हैं क्योंकि आप पूरी तरह से अपने रंग में नजर आएंगे जॉब में आपकी स्थिती उन्नत होगी और आपको पदोनती मिलने के भी योग बनेंगे अब बात करते हैं वैवाहिक जीवन की विवाहिज जात्कों के लिए ये वर्ष धूप छाओ जैसी स्थिती का निर्मान करेगा आप दोनों के बीच तालमेल की कमी दिखाई दे सकती है जिसकी वज़े से रिष्टे में चुनोती पूर्ण स्थितियों का निर्मान होगा ऐसा विशेश रूप से वर्ष की शुरुआत से साल के मध्य तक होगा इसके बाद स्थितियों में काफी सुधार आएगा शिक्षा की बात करें तो शिक्षा के दृष्टिकोंट से इस वर्ष की शुरुआत बेहत अनुकूल रहेगी आपको आशा के अनुरूप परिणाम मिलेंगे जिससे आप बहुत खुश होंगे ये साल प्रतियोगिता परिक्षाओं की तैयारी में लगे विद्धार्तियों के लिए बहुत अच्छे परिणाम लेकर आएगा अब बात करते हैं प्रेम जीवन प्रेम संबंधी मावनों के लिए ये वर्ष उतार चड़ाओं से भरा रहेगा यू तो आपके रिष्टे में काफी गहराईयां रहेंगी और आप एक दुसरे को बहतर तरीके से समझेंगे फिर भी किसी तरह का विरोधाभास हो सकता है आर्थिक जीवन की बात करें तो ये वर्ष मिश्रित परिणाम देने वाला साबित होगा वर्ष की शुरुवात में आपके हाथ में अच्छा लाब लग सकता है और सरकारी शेत्र से भी कुछ अच्छे लाब की उमीद आप कर सकते हैं लेकिन वर्ष के मद्य से आगे का समय बहुत सावधानी भरा होगा स्वास्त की बात करें तो स्वास्त ही सबसे बड़ा धन है और अच्छे स्वास्त की कुंजी हमारे हाथ में है इस वर्ष आपको यही ध्यान रखना होगा कि इस वर्ष आपकी स्वास्त समस्याइं आपको परिशान कर सकती है ध्यान नहीं देंगे तो समस्याइं बढ़ सकती है अब उपाई हम आपको बता देते हैं इस वर्ष आपको राहू के बीज मंत्रë यानी कि ओम भ्राम भीम भॉम सह राहवे नमह का जाप करना उत्तम फलदाई रहेगा दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो कमेंट बॉक्स में जय माता दी अवश्य लिखे और ऐसे ही अपने चैनल चमतकारी टोटके से चुड़े रहे धन्यवाद